Hello guys, welcome back to my channel trading Lens. तो चलिए पांच स्टॉक के बारे में बात करते हैं जिस पे हम मंडे के दिन ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारा Reliance. Reliance में आप देखेंगे तो इसने एक शार्प फॉल दिया था, उसके बाद यहाँ पे हॉल्ट करने के बाद गैप अप खुल के ये एक पैटर्न बनाए, इस, इसे हम मॉर्निंग स्टार पैटर्न कह, कह सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे, बट ये क्या है, परफेक्ट मॉर्निंग स्टार पैटर्न नहीं है। तो ये परफेक्ट कब बनेगा, तो मैं स्मॉलर टाइम फ्रेम में आपको दिखाता हूँ कि हमें इसमें ट्रेडिंग कैसे करनी है। ये देखिए यहाँ पे क्या करेंगे हम इसमें, अगर ये इस पॉइंट के ऊपर निकलता है फ्लैट ओपनिंग दे के यहाँ पे, तो जैसे ही ये five hundred two five one zero के ऊपर कोई भी फाइव या फिफ्टीन मिनट की कैंडल अगर क्लोजिंग करेगा तो हम इसमें बाइंग कर सकते हैं। और जो हमारा एसएल बनेगा उसमें एट रुपीज़ का एसएल बनेगा और फोर्टीन या फिफ्टीन रुपीज़ तक का हम टारगेट ईजिली अचीव कर सकते हैं इसमें, क्योंकि ये मॉर्निंग स्टार पैटर्न के बेसिस के ऊपर जब ये इस पॉइंट को क्रॉस करेगा तो ये एटलीस्ट इस पॉइंट तक तो जाएगा, ये वाला जो हाई है इसको टेस्ट करने की कोशिश करेगा। तो हम इजीली यहीं पे अपना टारगेट वन रेशो टू के अकॉर्डिंग बुक कर लेंगे। और अगर ये यहाँ पे टच करेगा तो आप उसको ट्रेल भी कर सकते हो अगर कंटिन्यूएशन में निकल रहा हुआ तो। और नेक्स्ट है हमारा Adani Power. Adani Power में देखेंगे तो आवरली कैंडल में एक ट्रेंड लाइन जा रही है और ये अप ट्रेंड में है, बट इसने क्या किया है यहाँ पे एम बनाया है। आपको मैं ये रेक्टेंगुलर बॉक्स ड्रॉ करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ से इसने रिजेक्शन लिया है। तो हमें क्या करना है, इसने ट्रेंड लाइन को तो यहाँ पे जैसे मैंने दो पॉइंट मिला है, तीसरे पॉइंट पे इसने ब्रेक कर दिया है। तो हमें क्या करना है, जैसे ही ये two eighty sorry two ninety के नीचे अगर कोई भी फिफ्टी मिनट की कैंडल अगर क्लोजिंग करेगा इस पॉइंट के नीचे, तो हम इसमें एक सेलिंग की पोजीशन बनाएंगे। उसमें हमारा वन पॉइंट फाइव रुपीज़ का एसएल रहेगा और थ्री रुपीज़ तक का ईजिली हम इसमें टारगेट अचीव कर सकते हैं, क्योंकि ये स्टॉक वॉलेटाइल रहता है। तो आपको तीन रुपये तक का टारगेट मिल जाएगा वन पॉइंट फाइव के एसएल के अकॉर्डिंग। और नेक्स्ट है हमारा SRF. SRF में भी देखेंगे तो सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न है। तो यहाँ पे देखिए इसने क्या किया है, बड़े टाइम फ्रेम में एक डब्लू पैटर्न बनाया है। तो हम क्या कर सकते हैं, इस पर इस डब्लू के बेसिस पे हम बाइंग करेंगे। बट आज इसने क्या किया है, इस पॉइंट के आसपास से रिजेक्शन लिया है, यहाँ से रिजेक्शन लिया और इस पॉइंट के नीचे आके इसने क्लोजिंग कर दी है यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, अगर ये गैप अप खुलेगा तो हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं और हम गैप अप में ही बनाएंगे, अदरवाइज़ हम इसको इग्नोर करेंगे। और किस पॉइंट तक ये गैप अप खुलना चाहिए, तो इस पॉइंट तक ही अगर गैप अप खुलेगा तो ये पॉइंट आता है हमारा two three three zero, two three three zero के ऊपर ही हम इसमें कोई भी पोजीशन बनाएंगे। अगर ये इस पॉइंट को यहाँ कहीं भी अगर एक खुल के इस पॉइंट के ऊपर आ जाता है फाइव या फिफ्टीन मिनट के अंदर ट्रेडिंग आवर्स में, तो हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। और जो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा इस पॉइंट के आसपास तक का रहेगा। और अगर आपको ट्रेलिंग करते हुए चलना है तो आप इस पॉइंट तक भी ट्रेल कर सकते हैं।
तो आपको वन रेशो टू इसमें ईजिली मिल जाएगा। और जो हमारा इसमें एसएल बनेगा वो हम इस पॉइंट के आसपास तक का रखेंगे। जब इस पॉइंट को ये क्रॉस करेगा तो इस पॉइंट के आसपास तक का हमारा एसएल बन जाएगा उसमें। और नेक्स्ट है हमारा Ambuja Cement. Ambuja Cement में देखेंगे तो इसने क्या किया है, इसको ब्रेक कर दिया है ऊपर की तरफ। वन डे के टाइम फ्रेम में आपको क्लियरली दिखेगा। यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे इसने क्या किया है, ये देखिए यहाँ पे इसने एक बार रिजेक्शन लिया इस पॉइंट से, फिर नीचे की तरफ आया। अब यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे इसने एक बाइंग मोमेंटम दिखाया। बाइंग मोमेंटम में क्या होता है, जब ये गैप डाउन खुल जाता है तो ये नीचे की तरफ निकलना चाहिए, बट ये नीचे की तरफ नहीं गया और इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर की पॉइंट पे क्लोजिंग कर दी। तो इसका मतलब है यहाँ पे जो बायर्स हैं वो ज़्यादा ही स्ट्रांगली अपनी बाइंग पोजीशन क्रिएट कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि इस पॉइंट को ये ब्रेक करे। तो हमें इसमें बाइंग की पोजीशन बनानी है और कैसे बनाएंगे वो स्मॉलर टाइम फ्रेम में आपको दिखा देता हूँ मैं। तो ये देखिए, तो हमें क्या करना है इसमें, जैसे ये इस पॉइंट को ब्रेक करेगा, ये जो पॉइंट है हमारा थ्री सेवन थ्री के ऊपर अगर ये कोई भी फिफ्टीन मिनट की कैंडल अगर क्लोजिंग मिलेगी हमें, तभी हम इसमें बाइंग की पोजीशन बनाएंगे। और जो हमारा एसएल बनेगा उसमें सिर्फ तीन पॉइंट का एसएल बनेगा, क्योंकि ये जो डिप आते रहते हैं ये कब सेलिंग में कन्वर्ट हो जाएगा कोई आइडिया नहीं है। वैसे ये टॉप के आसपास है तो हम इसमें कॉशियस होकर ट्रेड करेंगे। हमारा तीन पॉइंट का एसएल बनेगा और सेवेंटी थ्री के ऊपर हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं और जिसका हमारा टारगेट थ्री एट्टी तक का रह सकता है। आपको वन रेशो टू ईजिली इसमें मिल मिल जाएगा। तो नेक्स्ट है हमारा Asian paint. Asian paint में देखेंगे तो इसने क्या किया है, यहाँ पे आप देखेंगे तो इस पॉइंट पे एक सेलिंग का प्रेशर आया और नेक्स्ट डे ये गैप डाउन खुल के शार्प सेलिंग आई, फिर ये होल्ड करके धीरे धीरे ये बाइंग के मोमेंटम में कन्वर्ट हो गया। अब यहाँ पे क्या किया इसने, गैप डाउन ओपनिंग के बावजूद इसने एक बाइंग मोमेंटम में इस लाइन को ब्रेक कर दिया, ये जो गैप गैप था इसको फिल कर दिया इसने, और आज इसने होल्ड किया है। अब एक जैसे बाइंग मोमेंटम आया, उसके बाद एक हॉल्ट कैंडल बननी चाहिए डोजी टाइप की, तो वो डोजी बनाई है। अब ये मोमेंटम अगेन कंटिन्यू होगा, तो हम कंटिन्यूएशन में इसमें ट्रेड करेंगे और जो हमारा ट्रेडिंग लेवल बनेगा वो दिखा देता हूँ मैं आपको। तो हम इस लेवल के आसपास एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। ये हमारा लेवल है थ्री जीरो सेवन फोर या फाइव कंसीडर कर सकते हो आप। तो हमें क्या करना है इसमें, अगर ये फ्लैट ओपनिंग करके इस पॉइंट को ब्रेक करेगा इस पॉइंट को, तो हम इसमें बाइंग कर सकते हैं। और जो हमारा एसएल बनेगा इसमें ट्वेल्व रुपीज़ तक का एसएल लगा सकते हो आप। और अगर आप सेफ साइड चलोगे तो आप एट रुपीज़ या फिर सेवन रुपीज़ का भी एसएल ले सकते हो। वो मोमेंटम के बेसिस पे डिपेंड करता है कि एसएल कितने का बनेगा, क्योंकि ये वॉलेटाइल ज़्यादा है तो इसमें क्या ये वाले जो छोटे पॉइंट के एसएल होंगे ये ईजिली हिट हो सकते हैं। तो आपको ट्वेल्व पॉइंट का एसएल लगाना पड़ेगा, क्योंकि आप टारगेट भी उतना ही अचीव करोगे। थर्टी पॉइंट का ईजिली हमें इसमें टारगेट मिल सकता है। हम सेवेंटी फोर के आसपास ट्रेड लेंगे तो ये थर्टी वन हंड्रेड टेन तक भी जा सकता है।
तो आपको ईजिली इसमें वन रेशो टू की ट्रेड मिल जाएगी अगर ये इस पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल trading Lens को सब्सक्राइब करें ऐसी और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। Thank you.